नमस्कार किशान भाईयो स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल फार्मिंग इंडिया हिंदी पर तो किशान भाईयो खेती की नई नई तकनीक की जानगारी पाने के लिए अभी सब्सक्राइब करें फार्मिंग इंडिया हिंदी चैनल को तो किशान भाईयो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे घरडा कैमिकल्स कंपनी के एक प्रोड़क्ट बोक्सर के बारे में जी हाँ किशान भाईयो बोक्सर के बारे में हम आपको बताएंगे कौन-कौन सी फजल पे इसका इस्तिमार कर सकते हैं आप और कितनी आपको डोज लेनी है, कितनी रुपय का आपको यह पढ़ता है और आप कहां से इसको खरीज सकते हैं, क्या इसके फाइदे हैं यह सब जानकर यह आपको इस वीडियो के अंदर मिलेगी इसके अंदर की बात करें तो इसके अंदर डेल्टा मैंत्रीन 11% EC formulation में यह टेकनिकल आता है किसान बाईयो boxer के अंदर जो आता है अगर हम बात करें किसान बाईयो जैसे कि अब कपास की फसल के अंदर जो अगेती विजाई कर रखिया कपास में जिसमें टिंडा बनना शुरू हो चुका है उसके अंदर किसान भायो क्या है कि गुलाबी सुन्डी का प्रकोप आ रहा है तो उसके लिए आप बहतर जैल्ट के लिए आप बॉक्सर का इस्तिमाल कर सकते हैं अगर हम इसकी डोजगी बात करें तो किसान भायो यह 100 ml परतियकड के साब से आपको इसका इस्तिमाल करना है चलिए अब बात कर लेते हैं कि कौन कौन सी क्रोप पे इसका इसका इस्तिमाल कर सकते हैं कोटन यानि की कपास, टमाटर, बिंडी, धान, मिर्च, आदी फजलों पर इसका इस्तिमाल आप कर सकते हैं जो हमने इस वीडियो के अंदर बताया उन कीटों की रोक थाम के लिए चले किसान बाइओ, हम बात कर लेते हैं, हमने डोज के बारे में आपको पता दिया इसकी रेट के बारे में अगर हम 100 ml की जो डोज होती है, 100 ml की जो पैकिंग होती है, वो आपको लगबग 250 या 300 रुपई की मिल जाती है आपको थाम के इस्तिमाल के लिए आप बॉक्सर का इस्तिमाल कर सकते हैं, किसान बाइओ, यह थी जानकारी गर्ड़ा कंपनी के बॉक्सर इंसक्टिशाइड के बारे में, तो यह जानकारी आपको अगर अच्छी तरह से समझ में आ गई हो, और इस यूडियो को लाइक कर कर लिजीगा, अपने किसान बाइओ में जानकारी को शेर जूर कीजीगा, और अगर आप हमारे चैनल पर नहीं हैं, तो अपली चैनल को सब्सक्राइब जूर कर लिजीगा, तो मिलते हैं जल्दी एक और नहीं जानकारी के साथ, तब तक के लिए जैहिन दोस्तों